On these wavelets in forward direction form a new wavefront. देखिए क्या कहा, wavelets क्या होता है, वाइब्रेटिंग पार्टिकल है ना, इन जनरल वाइब्रेटिंग पार्टिकल। तो ये जो वाइब्रेटिंग पार्टिकल जो वाइब्रेट कर रहा है इस प्रकार से, तो ये भी अपना क्या बना रहा है, wavefront इस प्रकार से बना रहा है। तो इसका जो कॉमन टेंजेंट होगा इसके पॉइंट का, जैसे कि ये भी बना रहा होगा, है ना, ये भी बना रहा है। तो पार्टिकल कौन सा, ये पार्टिकल है वाइब्रेशन, वाइब्रेशन का ये पार्टिकल है। आपने कहा कि wavelets वर्ड यहाँ पे यूज किया गया है, surface on these wavelets on forward direction, तो ये भी क्या है, ये पार्टिकल वाइब्रेट कर रहा है। तो इस पर जो कॉमन टेंजेंट वाला जो सरफेस होगा, मतलब एक वैसा सरफेस जिसका कॉमन टेंजेंट हो, तो कौन सा सरफेस होगा वो, ये वाला होगा ना, ये जिसका कॉमन टेंजेंट हो, एक स्फीयर बनाएगा ना चारों साइड इस प्रकार से, इसी का तो कॉमन टेंजेंट होगा, सरफेस होगा, मतलब इसका भी टेंजेंट इधर, ये टेंजेंट इस सरफेस का टेंजेंट इस पॉइंट का टेंजेंट होगा। यहाँ पे क्या होगा, ये प्रोड्यूस करेगा, ये भी ऐसे बना लेगा, अपना नया wavefront बनाएगा, नया सेकेंडरी wavelets से बनाएगा इस प्रकार से, तो सबका इस प्रकार से टेंजेंट होगा। तो कॉमन टेंजेंट जो होगा जो वो क्या करेगा आपको, या एक सेकेंडरी wavefront बनाएगा, एक नया wavefront बना लेगा। तो देखिए पहले हम बताए थे कि यहाँ पर ये है, फिर से क्या करेगा, इसका भी ये भी प्रोड्यूस करेगा और ये प्रोड्यूस करेगा, फिर से एक नया wavefront बना लेगा, इस प्रकार से wavefront बना लेगा। यहाँ पर क्या होगा, ये इस प्रकार से है, तो ये अब इसका क्या होगा, ये जो सिलेंड्रिकल सरफेस है इस साइड भी, ये फिर से क्या करेगा, यहाँ से एक नया wavefront बना लेगा। तो उन्होंने ये सेकेंड पॉइंट उन्होंने कहा कि at any given time a common tangent surface on these wavelets in forward direction form a new wavefront. देखिए थर्ड पॉइंट का क्या कहा कि डायरेक्शन, देखिए मिट गया, direction of ray is perpendicular to the wave front. हमने वहां पे ड्रॉ किया था ना, ये क्या होता है कि वेव जो डायरेक्शन होता है इसका रे का, वो क्या होता है कि हमेशा परपेंडिकुलर होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका कि जो डायरेक्शन होता है रे का वो हमेशा परपेंडिकुलर होता है wavefront पे। जैसे कि मान लीजिए कि रे ऐसे जा रहा है, ठीक है, और आपसे बोल दिया जाए कि अच्छा इसका wavefront खींच के दिखाओ, तो wavefront क्या होगा, वो सरफेस होगा जो उसके परपेंडिकुलर है। This is the wave front. अगर यहाँ पे आ गया है, सब आके मिल रहा है, ठीक है, एक पॉइंट पे आके मिल रहा है, इसका wavefront क्या होगा, इन सभी पे परपेंडिकुलर होगा। This is ये इसका wavefront हो गया। तो इस प्रकार से huygen's principle ने जो है ये अपना 2-3 स्टेटमेंट उन्होंने दिया था, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया यहाँ पर, ठीक है। इसको आप अच्छे से कर ले और रिवीजन में हमेशा बने रहना चाहिए। हम पिछला जो बताया था उसको भी आप लोग रिवाइज करते रहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या करेंगे, तो क्या क्या देखेंगे, रिफ्लेक्शन देखेंगे, एक्सप्लेनेशन कि रिफ्लेक्शन कैसे हुआ था, ठीक है, वेव थ्योरी पे किस प्रकार से किया गया, रिफ्रैक्शन किस प्रकार से किया गया, फिर हम लोग इंटरफेरेंस देखेंगे। इसमें huygen's principle का ही काम आएगा कि ये जो स्टेटमेंट दिया था उसी का हम लोग यूज करेंगे यहाँ पर, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलते हैं।